होटल का बना हुआ मिक्स वेज की सब्ज़ी आप भूल जाएँगे जब घर पर बना करके आसान तरीक़ों से ये तैयार करेंगे और एक बार टेस्ट करेंगे। तो hey everyone, Desi cooking with Ekta में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही हेल्दी मिक्स वेजिटेबल की रेसिपी, जो कि बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार की गई है और बहुत जल्दी बन गई है। तो चलिए आज की रेसिपी हम यहाँ शुरू करते हैं। वेजिटेबल बनाने के लिए हमने कुछ सब्जियों को पहले काट लिया है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर फूल गोभी को काट करके धो के ले लिया है, साथ में मैंने बीन्स को भी काटा है और गाजर के मैंने छोटे छोटे क्यूब्स किए हैं, साथ में शिमला मिर्च के भी क्यूब्स कर लिए हैं और एक मैंने आलू ले लिया है और साथ में मैंने थोड़ा सा फ्रोज़न किया हुआ मटर का यूज़ किया है। और इसके बाद मैं एक कढ़ाई को गर्म कर लेती हूँ और साथ में हम थोड़ा सा इसमें तेल ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने तेल ऐड कर दिया और जो हमारा आलू और फूल गोभी है उसे हम एक साथ डालकर इसमें फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर आलू और फूल गोभी डाल करके मैं फ्राई कर लेती हूँ। गोल्डन कर लेना है इसे हमें। थोड़ा सा जब ये गोल्डन हो जाएगा तब हम इसे निकाल लेंगे, एक दूसरे बर्तन में सेपरेट कर लेंगे। इन दोनों को हमें 75 परसेंट तक कुक करना है। मीडियम टू स्लो फ्लेम पर हम इसे अच्छे से पका लेंगे। 75 परसेंट जब ये हमारा कुक हो जाएगा और थोड़ा गोल्डन कलर आ जाएगा तब हम इसे अलग सेपरेट कर लेंगे। और तेल को हमें बचा कर निकालना है कि हमें वापस इसी तेल का यूज़ करना है जिसमें हम ये फ्राई कर रहे हैं। और यहाँ पर देखिए फिर वापस से मैंने गाजर, शिमला मिर्च और बीन्स इसमें ऐड कर दिया है। इसे भी हम दो मिनट पकाएँगे, ज़्यादा नहीं पकाना है, ज़्यादा पकाने से सब्ज़ी का कलर चेंज हो जाएगा। तो बस दो मिनट ही हम इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे और फिर फ्राई करने के बाद हम इसमें हरा मटर जो हमने रखा है, फ्रोज़न हरा मटर, वो हम इसमें डाल देंगे और उसे हमें बस तीस सेकंड तक मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद फिर हम उसे सेपरेट कर लेंगे एक अलग बर्तन में। अलग निकालने के बाद हम उसी पैन का यूज़ करेंगे और वापस से हम उसमें दो टेबल स्पून ऑयल डाल करके थोड़ा सा गर्म होने देंगे और साथ में दो इलायची भी मैंने डाल दिया है और इसके बाद मैंने दो तेज़ पत्ते को डाला है इसके अंदर। मैं यहाँ पर आठ से दस काजू डाल देती हूँ। अगर आप चाहते हैं तो काजू स्किप कर सकते हैं। और दो इंच अदरक का टुकड़ा मैंने इस तरह से बारीक काट करके डाल दिया है। आठ से दस मैंने लहसुन की कलियाँ ले ली हैं और साथ में मैंने दो हरी मिर्च डाला है, दो से तीन। और रफली चॉप करके मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज ऐड किए हैं इसमें। अब हम इसे थोड़ा फ्राई कर लेंगे। बस हमारा प्याज थोड़ा पिंक हो जाए, बस ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, थोड़ा सा ही फ्राई करेंगे और उसके बाद फिर हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर इसमें डाल दिया है और फिर वापस हम इसे फ्राई कर लेते हैं। एक मिनट ही हमें इसे फ्राई करना है जब तक हमारा टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। और टमाटर को सॉफ्ट होने के बाद हम इसे ठंडा करेंगे और ठंडा करके हम इसका एक अच्छा सा ग्रेवी बनाकर तैयार करेंगे।
यहाँ पर मैंने इसका पेस्ट बना के तैयार कर लिया, बिल्कुल बारीक सा पीस कर हमें इसे तैयार करना है और वापस हम उसी कढ़ाई का यूज़ करेंगे। और कढ़ाई में हम बटर डाल रहे हैं यहाँ पर, मैंने एक क्यूब बटर का लिया है और वो ऐड करें। अगर आप चाहते हैं तो इस जगह पर घी का यूज़ कर सकते हैं या फिर आप तेल भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर बटर का यूज़ किया है। थोड़ा सा मैं बटर ऐड कर रही हूँ। अब यहाँ पर देखिए बटर तो मेल्ट हो गया है, मैंने इसमें दो लाल मिर्च भी डाल दिया है और साथ में इसे हम चला लेते हैं और इसके बाद फिर हमने जो प्यूरी बना के रखी है ना टमाटर और प्याज की, वो इसमें हम डाल करके इसे मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप बटर में ही बनाएँ, क्योंकि हम रेस्टोरेंट स्टाइल मिक्स सब्ज़ी बना रहे हैं तो आप बटर में बनाइए, बहुत अच्छा टेस्ट आ रहा, आता है। और यहाँ पर देखिए हम जो प्यूरी बनाकर हमने तैयार किया था वो इसमें ऐड कर देते हैं। अब इसके बाद हम थोड़ा मिक्स करेंगे और फिर इसमें हमने सूखे मसाले डाले हैं। तो यहाँ पर एक से डेढ़ छोटा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर ले लिया है। और इसके बाद फिर मैं इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी ऐड कर लूँगी। तो यहाँ पर नमक भी डाल देती हूँ। और फिर मैंने इसमें तीखी वाली लाल मिर्च ले ली है तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च डालिए तीखी। मैंने तीखी वाली आधा छोटा चम्मच इसमें ऐड किया है। और मिर्च डाल करके मैंने यहाँ पर फिर आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर का यूज़ किया है। और जीरा पाउडर डालने के बाद फिर मैंने काली मिर्च का पाउडर ले लिया है, आधा छोटा चम्मच, वो भी इसमें हम डाल देते हैं। और इसके बाद हम फिर थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे, जो कि बहुत थोड़ा सा ही मैंने गरम मसाला लिया है। आधा छोटा चम्मच गरम मसाला भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और इसके बाद फिर मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च एक बड़ा चम्मच लिया है, जिससे हमारे सब्ज़ी में कलर बहुत अच्छा आएगा। और इसके बाद अब हम इसे मिला लेंगे और मिलाने के बाद हम इसे थोड़ा फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम जो है हमें मीडियम टू स्लो रखना है। और सारे मसालों को पकाते हुए हमें पाँच मिनट इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। पाँच से दस मिनट हम इसे फ्राई करेंगे मीडियम टू स्लो पे। और ये देखिए यहाँ पर मसाले तो फ्राई हो गए हैं और साथ में मैंने यहाँ पर कसूरी मेथी का यूज़ किया है, जो कि मैंने एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी लिया है और हम इसमें डाल दे रहे हैं और डाल करके इसे मिला लेते हैं। और फिर हम थोड़ा सा कसूरी मेथी अलग रख देंगे साइड में कि हमें वापस बाद में उसका यूज़ करना है। अब यहाँ पर देखिए मसाले बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं, मिल गए हैं। तो अब हम इसमें जो सब्ज़ियाँ हमने फ्राई करके डाली थी वो हम इसमें ऐड कर देते हैं। आप इसके अलावा और कोई सब्ज़ी इसमें यूज़ करना चाहते हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो पहले फ्राई करके रखा था वो डाल देती हूँ और डाल करके इसे हम मिला लेते हैं। तो सब्ज़ी डाल करके हम इसे दो से तीन मिनट तक मिक्स करेंगे अच्छे से कि जो हमारे मसाले और सब्ज़ी है ना वो अच्छे से मिल जाए। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा सब्ज़ी है ना अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो कटोरी पानी डाला है। क्योंकि सब्ज़ियाँ हमारा पहले से पका हुआ है, हमने फ्राई किया है तो हमारी सब्ज़ियाँ पकी हुई है। बस थोड़ी सी हमें इसे ग्रेवी में मिक्स करके पकाना है। तो मैंने यहाँ पे दो कटोरी पानी का यूज़ किया है और उसे डाल करके हम अच्छे से इसे मिला लेंगे।
पानी ऐड करके हम इसे पाँच मिनट तक पकने के लिए छोड़ेंगे, जो कि हमें मीडियम फ्लेम पे छोड़ना है इसे। और अब देखिए मैं ढक्कन हटाती हूँ और यहाँ पर देखिए हमारा सब्ज़ी में कितना अच्छा उबाल आया हुआ है। और इसे हम एक बार से मिला लेते हैं और फिर यहाँ पर मैंने डाला है कसूरी मेथी, जो कि थोड़ा सा जो बचा के रखे थे वो डाल दिए हैं इसमें। और उसके साथ ही मैंने डाला है एक चम्मच फ्रेश क्रीम। तो कसूरी मेथी से जो है हमारे सब्ज़ी का टेस्ट बिल्कुल डबल हो जाता है। अगर आपको पसंद नहीं हो तो आप फ्रेश क्रीम स्किप कर सकते हैं, बट आप कसूरी मेथी ज़रूर डालिए, उससे सब्ज़ी का टेस्ट है ना बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और साथ में मैं गैस बंद करने से पहले हरा धनिया का यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने हरा धनिया डाल दिया है और इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। यहाँ पर हमारा मिक्स वेजिटेबल बनके तैयार हो गया है। आप रेसिपी को ट्राई कीजिए और आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन दबाइए जिससे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। और मेरी रेसिपी को ट्राई कीजिए, बहुत ही हेल्दी है, अच्छी है। मिलेंगे एक नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thanks for watching.